Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं New Zealand women versus West Indies women ODI World Cup match जो खेला जाएगा बे ओवल में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग 11, क्या रहेंगे बेस्ट ग्रैंड लीग के captain vice captain, small league की टीम क्या रहने वाली है, ग्रैंड लीग की टीम्स क्या रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सो पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। बात करें वेन्यू की, सो बे ओवल में मैच खेले जाने वाले हैं। यहाँ पर यूजुअली बैटिंग सरफेस आपको देखने को मिलता है क्योंकि बैटिंग फ्रेंडली सरफेस है और बाउंड्रीज भी ना यहाँ की शॉर्ट है, प्लस ये वुमेन्स का मैच है तो यहाँ पर आपको बाउंड्रीज बहुत ज्यादा बड़ी देखने को नहीं मिलेगी। फास्ट बॉलर्स को इनिशियल मूवमेंट जरूर मिल सकती है, इस चीज का हमने ध्यान रखना है। एवरेज जो फर्स्ट इनिंग स्कोर है वो 235 है कंसिडरिंग वुमेन्स के मैच, तो एक अच्छा यहाँ पर एवरेज स्कोर भी हमें देखने को मिलता है। सो जो लोग नए हैं वो हमारे साथ Telegram Channel पर जुड़ जाइए। ये हमारा Telegram Channel है, Fantasy Fortune के नाम से है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में भी पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा, सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के और कोई Fantasy Fortune के नाम से पैसे मांगे सो बिल्कुल भी देने की जरूरत नहीं है। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाया करेगी। सो टेलीग्राम पर जुड़ जाना, पूरा World Cup जो है वो आपके लिए कवर किया जाएगा, प्लस और भी टूर्नामेंट्स जो है और जो मैचेस हैं वो आपके लिए डेली कवर हो रहे हैं। बात करते हैं न्यूजीलैंड की, सो यहाँ पर सोफी डिवाइन ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी सूजी बेट के साथ, अमेलिया कर है, सेथरवेट है, मेडिन ग्रीन है, केटी मार्टिन, फ्रांसिस मैके, जेंसन, ली तहुहू, जेस कर और हेना रोव आपको खेलते हुए नजर आ जाएंगी। वेस्ट इंडीज की बात करें तो यहाँ पर डॉटेन ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी रशाडा विलियम्स के साथ, केशिया नाइट है, स्टेफनी टेलर, यहाँ पर हेली मैथ्यूज, नेशन है, यहाँ पर एलिन खेल सकती हैं या कैम्बल खेल सकती हैं, हेनरी और एमी फ्लेचर में से कोई खेल सकता है। यहाँ पर अनीसा मोहम्मद, सलमान और यहाँ पर शमिलिया कॉनेल जो है आपको खेलती हुई नजर आ जाएंगी। बात कर लेते हैं यहाँ पर Women's World Cup के लिए लीडर बोर्ड भी आया हुआ है Fan2play- ऐप पे, आपको ये जरूर खेल लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। FORTUNE रेफर कोड है, उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना। और लीडर बोर्ड हमेशा चाहे कोई भी ऐप हो जरूर खेला करो, रीजन है क्योंकि बहुत ही कम लोग इसे खेलते हैं। सो सारे मैचेस प्लस इसके जो मैचेस हैं वो रात के होने वाले हैं, सो बहुत ही कम मैच लोग होंगे जो ये सारे मैचेस ज्वाइन करेंगे। सो ग्रैंड लीग खेल लेना, लीडर बोर्ड में आराम से आप पच्चीस हजार रुपये विन कर सकते हो। बात करते हैं न्यूजीलैंड की टीम की। सो देखो ये वाला जो मैच है न्यूजीलैंड का और वेस्ट इंडीज़ का, सो न्यूजीलैंड जो है अपने ही देश में खेल रही है, ठीक है, और काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग भी काफ़ी नज़र आ रही है। सो वैसे तो एक क्रिकेट है, कुछ भी हो सकता है, लेकिन फेवरेट जो इस मैच की आ रही है वो है न्यूजीलैंड को ही विन करना चाहिए। सो यहाँ पर सेवन फोर का कॉम्बिनेशन चलेगा और काफ़ी हद तक जो है आपको देखना होगा स्मॉल लीग में ना काफ़ी हद तक टीम्स जो है वो सिमिलर मिलने वाली है। सो समझना जरूरी हो जाता है किसका रोल क्या है और किस कंडीशन में आप कौन सा प्लेयर ले सकते हो। सोफी डिवाइन की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है आपके लिए, वार्म अप मैच में एक सौ इकसठ रन बना के भी आ रही है, बहुत तगड़ी पारी खेली थी इन्होंने और ओपन करेंगी। सो कैप्टन वाइस कैप्टन की बहुत अच्छी चॉइस रहती है, जब चलती है बड़ी इनिंग खेलती हैं, विकेट्स निकाल सकती हैं, सो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगी। यहां पर सूजी बेट्स की बात करें, ग्रैंड लीग के लिए बहुत अच्छी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेगी ग्रैंड लीग में।
स्मॉल लीग में भी चाहो तो ट्राई कर सकते हो, लेकिन बैटिंग सेकंड करते हुए करना वो ज़्यादा बेटर हो सकता है। एमिलिया कर बहुत ही अच्छी ऑलराउंडर है, बैटिंग बॉलिंग हर जगह से पॉइंट देती है और ये बेस्ट चॉइस रहेगी सोफी डिवाइन के साथ इस मैच में कैप्टन वाइस कैप्टन की। एमी सतरवेट हैं, आपको जरूरत आने पर बॉलिंग भी करके दे देती हैं और आपको सेकंड डाउन बैटिंग करती हैं। काफ़ी अच्छी प्लेयर है और काफ़ी एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं टीम की। लेकिन अगर ना देखो इनको लेना हर कोई लेगा, ठीक है, लेकिन अगर ये वेस्ट इंडीज़ की जो है ना पहले बैटिंग आती है तो सेकंड इनिंग में आप एमी सेतरवेट को चाहो तो ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो, क्योंकि आ, हो सकता है कि वेस्ट इंडीज उतने रन ना बनाए, बट ये जो है बेटर टेक्निक जो है ग्रैंड लीग में रहेगी। स्मॉल लीग में सेतरवेट भी इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि बॉलिंग भी कर सकती हैं। मैडी ग्रीन की बात करें सो प्लेयर अच्छी है, रिसेंट फॉर्म अच्छा है, लेकिन काफ़ी नीचे बैटिंग करती है, सो उस हिसाब से ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर रहेगी। केटी मार्टिन की बात करें, विकेट कीपर है, काफ़ी लोग इन्हें इग्नोर करके चल सकते हैं स्मॉल लीग में, लेकिन ये आपको ना कैचिंग के अच्छे पॉइंट्स दे सकती है, सो इस चीज़ का ध्यान रखना है। सो अगर न्यूजीलैंड की पहले बैटिंग आती है ना, सो आप केटी मार्टिन को अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रांसिस मैके हैं जिनका सिलेक्शन बहुत ही कम होने वाला है, अच्छी प्लेयर हैं जो आपको बैटिंग से भी कॉन्ट्रीब्यूशन करके दे सकती हैं और विकेट्स भी निकाल सकती हैं। सो ग्रैंड लीग के लिए बहुत बढ़िया चॉइस, ग्रैंड लीग में तो ट्राई करना ही करना है और आप स्मॉल लीग में भी आप इन्हें as a differential player try जरूर कर सकते हो। हेली जेंसन अच्छी ऑलराउंडर है, लेकिन ये आपको बॉलिंग सेक्शन में मेंशन है और आपको अच्छी खासे पॉइंट्स आपको दे सकती है, और क्योंकि बॉलिंग सेक्शन में मेंशन है और बहुत सारे ऑप्शन वहां पर आपको नहीं मिलेंगे, तो एक इंपॉर्टेंट पिक बन जाती है। ली तहुहू की बात करें, टीम के लिए काफी इंपॉर्टेंट बॉलर है और इनका भी सिलेक्शन और यहाँ पर मैके का सिलेक्शन ना चार चार पाँच पाँच परसेंट है और भाई ये मैच विनर खिलाड़ी हैं, ये आपको ग्रैंड लीग तक विन करा सकती है। सो ये दोनों के ऊपर ना ध्यान रखना है और इन्हें आप स्मॉल लीग में भी डिफरेंशियल की तरह ट्राई कर सकते हैं क्योंकि ऑलराउंडर में ऑलरेडी काफी अच्छे ऑलराउंडर मेंशन है। सो जब हम टीम बनाएंगे उसके ऊपर हम बात करेंगे। जेस कर की बात करें, ये बहुत अच्छी फॉर्म में है, रिसेंट फॉर्म इनका काफी अच्छा रहा है। ग्रैंड लीग में आप जेस्कर को भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। हैना रोव की बात करें सो हैना रोव खेलनी चाहिए कल के मैच में और विकेट टेकिंग बॉलर है और अगर टीम पहले बॉलिंग करती है वेस्ट इंडीज की तरफ, वेस्ट इंडीज जो है पहले बैटिंग करती है और न्यूजीलैंड पहले बॉलिंग कर रही है, सो हैना रोव एक अच्छी डिफरेंशियल खिलाड़ी आपके लिए बन जाएगी। इस टीम के इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करते हैं सो यहाँ पर डिवाइन, सूजी बेट और एमिलिया कर तीनों ही आपकी टीम में होनी ही होनी चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हैं। यहाँ पर सेथरवेट हैं जो बैटिंग फर्स्ट करते हुए तो होनी ही होनी चाहिए, सेकंड टाइम में अगर सेकंड इनिंग्स में चाहो तो रिस्क लेकर ड्रॉप करने का रिस्क लिया जा सकता है। यहां पर जेस्कर, तो ये जो पांच खिलाड़ी हैं ये मोस्टली आपकी टीम में होनी ही होनी चाहिए। जेनसन जो है वो अच्छी खिलाड़ी हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगी और तहुहू इनका सिलेक्शन बहुत कम है, सो ये डिफरेंशियल पिक में भी आएगी। डिफरेंशियल खिलाड़ी इस टीम के ये वो खिलाड़ी हैं जो अगर आप लेते हो इनके ऊपर ज्यादा लोग ट्राई नहीं करने वाले हैं और स्मॉल लीग में अगर आप किसी एक को भी ले लेते हो, ये डिफरेंशियल प्लेयर का ये मतलब नहीं है आप चारों डिफरेंशियल प्लेयर ले लो मेन प्लेयर ड्रॉप कर दो, इसका मतलब होता है कि जैसे किसी इंपॉर्टेंट प्लेयर में से आपने किसी एक को ड्रॉप करके आपने ले लिया, ठीक है, जैसे मैंने आपको बताया सेकंड इनिंग में अगर सेथरवेट को ड्रॉप करने का रिस्क ले रहे हो तो उसकी जगह आप किसी इनमें से एक प्लेयर को लिए जा सकता है। ली तहुहू इंपॉर्टेंट खिलाड़ी रहेंगी मैके, ये दोनों जो है आपको ग्रैंड लीग तक विन करा सकती हैं, सिलेक्शन बहुत ही कम है और विकेट्स निकाल सकती हैं। केटी मार्टिन, ज़्यादा लोग इनको अभी सिलेक्शन ज़्यादा है बट मुझे लगता है काफ़ी लोग इनको ड्रॉप कर सकते हैं स्मॉल लीग में स्पेशली। सो और ये आपको विकेट कीपिंग से अच्छे पॉइंट दे सकती है और लोअर ऑर्डर में अच्छी बैटिंग करके दे देंगी। हैना रोव सिलेक्शन काफ़ी कम है लेकिन विकेट्स निकाल सकती है, प्लस वेस्ट इंडीज़ के अगेंस्ट मैच है सो विकेट निकाल सकती हैं। सो ये जो चार खिलाड़ी हैं आप इन ये डिफरेंशियल खिलाड़ी आपके लिए बन सकती हैं। वेस्ट इंडीज़ की बात करें, यहाँ पर डोटिन ओपन करती हुई नजर आ जाएंगी रशादा विलियम्स के साथ। आ, बात करें डोटिन की, सो यार ये बहुत ही तगड़ी ऑलराउंडर रही है, लेकिन रिसेंट टाइम्स में जो है बैटिंग ही ज़्यादा करेंगी, सो बॉलिंग इनसे मतलब ज़्यादा उम्मीद ना रखना, आ, कराई जा सकती है, लेकिन रिसेंट टाइम्स में बहुत ज़्यादा बॉलिंग करती नहीं है। लेकिन इस टीम की बहुत ही इंपॉर्टेंट सदस्य हैं और बड़ी इनिंग्स खेलती हैं, चौके छक्के भी अच्छे लगा लेती हैं, सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहती है। ग्रैंड लीग में अगर आपको लगता है कि वेस्ट इंडीज़ विन कर सकती है, सो इनके तीन प्लेयर हैं, स्टेफनी टेलर, यहाँ पर हेली मैथ्यूज और डोटिन, ये तीनों जो है इनके मेन प्लेयर हैं और इनको चलना होगा तभी वेस्ट इंडीज जो है उनके चांसेस बनते हैं इस मैच में। रशादा विलियम्स ओपन करेंगी, ठीक ठाक खिलाड़ी हैं, बहुत ज़बरदस्त तो मैं नहीं कहूंगा, लेकिन अगर आप बैटिंग सेक्शन में आपको क्रेडिट सेव करना है और ये ओपन कर रही हैं तो उस केस में आप इन्हें कंसीडर जरूर कर सकते हो, क्योंकि हो सकता है टीम अगर चाहे तो हेली मैथ्यूज से भी ओपन करवा सकती है। अब बात करें नाइट की, वन डाउन आती है प्लस विकेट कीपिंग आपको कर देंगी, सो स्मॉल लीग के लिए एक अच्छी चॉइस बन जाती है। आपको हाई, हाई चांसेस है, इनका सिलेक्शन अभी कम है लेकिन मुझे लगता है कि इनका सिलेक्शन बढ़ जाएगा और आपको ये विकेट कीपिंग और वन डाउन बैटिंग करती हैं, सो लोग जो है केटी मार्टिन के ऊपर इन्हें प्रेफरेंस दे सकते हैं। Stafanie Taylor most important player इस टीम की, आपको बैटिंग बॉलिंग हर तरीके से पॉइंट देती है, प्लस ये odi मैच है, ये भी समझना होगा। यहाँ पर क्या होगा वेस्ट, देखो यहाँ पर इनके पास अगर बात करें न्यूजीलैंड के पास ना सारे प्लेयर बहुत अच्छे हैं, तो कई बार चांस उतना नहीं मिलता है, लेकिन जो वीक टीम होती है, मैं वीक वैसे वेस्ट इंडीज अच्छी टीम है लेकिन मैं weak in in terms of New Zealand के अगेंस्ट कह रहा हूँ, वो भी न्यूजीलैंड में मैच है उस हिसाब से। तो यहाँ पर इनके पास ना, यहाँ पर हेली मैथ्यूज अपने ओवर पूरे करेंगी, यहाँ पर आ, टेलर भी अच्छे खासे ओवर आपको करके दे देंगी, सो ये ना काफी हद तक बैटिंग बॉलिंग सब कुछ कर लेंगी, ठीक है। तो टेलर और हेली मैथ्यूज दोनों इंपॉर्टेंट हैं स्मॉल लीग में और दोनों आप कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हो, अच्छे ऑप्शन आपके लिए रहने वाले हैं। सी नेशन की बात करें, लोअर ऑर्डर में आके आपको हिटिंग कर देंगी थोड़ी बहुत, सो ट्राइबल ऑप्शन है, आप ट्राई कर सकते हैं चाहो तो। यहाँ पर कैम्बल और एलिन में से कोई एक खेल सकता है। कैम्बल जो है विकेट कीपिंग सेक्शन में है, विकेट कीपिंग लेकिन केशिया नाइट करेंगी, सो उस हिसाब से केशिया नाइट बेटर पिक आपके लिए बन जाती है। एलिन की बात करें, ये आपको बॉलिंग करके देंगी प्लस आपको ये थोड़ी बहुत बैटिंग भी करके दे देती हैं, सो एक ऑलराउंडर का काम आपको करके दे सकती हैं, सो क्रेडिट सेवर का काम आपको करके दे देंगी। सी हेनरी जो है सी हेनरी ठीक ठाक ठीक ठाक ऑलराउंडर है, थोड़े बहुत एंड में रन भी करके दे सकते हैं, प्लस थोड़े बहुत ओवर, सो आप उन्हें ट्राई ग्रैंड लीग में ज़रूर कर सकते हैं, स्मॉल लीग में उतना रिकमेंड नहीं करूंगा। इस टीम की जो मेन बॉलर हैं वो हैं अनीसा मोहम्मद, काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, स्पिन करती हैं और विकेट्स निकाल सकती हैं, सो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर इस टीम की रहती हैं। सलमान और कॉनेल जो है इनकी फास्ट बॉलर हैं, सो यहाँ पर कॉनेल जो है वो ज़्यादा बेटर है, लेकिन सलमान का सिलेक्शन बहुत कम है, ग्रैंड लीग के लिए बेटर रहेंगी, लेकिन कॉनेल को आप जो है स्मॉल लीग में भी कंसिडर कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। यहाँ पर अगर ओवर्स की बात करें तो यहाँ पर टेलर, हेली मैथ्यूज, यहाँ पर अनीसा मोहम्मद अपने ओवर पूरे करेंगी, हेली मैथ्यूज अपने ओवर पूरे करेंगी, सलमान और कॉनल को भी अपने ओवर पूरे करने चाहिए, यहाँ पर स्टेफनी टेलर। सो ये पांच जो हैं ये रहेंगी बॉलर। यहाँ पर और सपोर्ट में कौन कौन आ सकता है, यहाँ पर आपके लिए हेनरी थोड़े बहुत ओवर करके देंगी और अगर एलिन खेलती हैं तो वो आपको थोड़े बहुत ओवर करके दे देंगी, ठीक है। बात करते हैं इंपॉर्टेंट खिलाड़ी की, सो यहाँ पर डॉटिन, टेलर, मैथ्यूज ये तो इंपॉर्टेंट है, अनीसा मोहम्मद काफ़ी इंपॉर्टेंट है, स्पेशली अगर वेस्ट इंडीज पहले बॉलिंग कर रही है उस हिसाब से इंपॉर्टेंट है, अपने ओवर जो है पूरे करेंगी। यहाँ पर एस कॉनल जो है वो इंपॉर्टेंट है। डिफरेंशियल प्लेयर केशिया नाइट, क्योंकि सिलेक्शन कम है, वन डाउन है, वैसे काफ़ी लोग मुझे लगता है कि ट्राई कर सकते हैं उनको, बट स्टिल एक अच्छी डिफरेंशियल पिक बन सकती है। अनीसा मोहम्मद आ, ये टीम की जो है वाइस कैप्टन है, अपने over most of the time पूरे करती हैं और करने भी चाहिए, एक अच्छी बॉलर है, आपको विकेट्स निकाल के दे सकती हैं। सिलेक्शन इनका काफ़ी कम है, सो इनको आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। सलमान सलमान की बात करें सो इनका भी सिलेक्शन कम है, लेकिन ये अच्छी बॉलर है, काफ़ी लोग जो है कॉनल को लाएंगे, लेकिन सलमान भी इक्वली गुड है, ऐसा नहीं है, रिसेंट फॉर्म जो है कॉनल की बेटर है, बट अपने दिन पर सलमान भी अच्छे विकेट्स निकाल सकती है, सो ध्यान रखना है, ठीक है। बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन की। स्मॉल लीग में डिवाइन, एमिलिया कर, यहाँ पर हेली मैथ्यूज और Stafanie Taylor. So captain vice captain बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, सो ये ही चार जो है स्मॉल लीग में बेस्ट ऑप्शन रहने वाले हैं। ग्रैंड लीग की बात करें सो यहाँ पर जेस्कर हैं, सूजी बेट्स हैं, एमिलिया कर और डिवाइन को भी आप ग्रैंड लीग में भी कैप्टन कर सकते हैं। चलिए चलते हैं dream11 team की तरफ। तो यहाँ पर हमारे पास विकेट कीपिंग सेक्शन में तीन ऑप्शन है, मार्टिन है, यहाँ पर केसिया नाइट और कैम्बल है। यहाँ पर आ, मार्टिन को भी आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं क्योंकि आपको विकेट कीपिंग के अच्छे खासे पॉइंट्स दे सकती हैं, प्लस लोअर ऑर्डर में बैटिंग। सो न्यूजीलैंड अगर पहले बैटिंग करती है सो यहाँ पर मार्टिन अच्छी पिक है। कैम्बल है जो लोअर ऑर्डर में बैटिंग करेगी, प्लस विकेट कीपिंग जो है वो नाइट करेंगी, सो नाइट एक बेटर पिक है। सो आप मार्टिन और नाइट में बेटर कंसिडर कर सकते हैं। कैम्बल ग्रैंड लीग के लिए ट्राई कर लेते हैं, कर सकते हो। यहाँ पर अभी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन में आ जाते हैं जो वुमेन्स मैच में होता है, वो है उनका ऑलराउंडर सेक्शन। सारे मेन प्लेयर जो है यहीं पर मेंशन होते हैं। अब देखो एमिलिया कर इंपॉर्टेंट है, कैप्टन वाइस कैप्टन की दावेदार है, ठीक है। यहाँ पर डिवाइन बहुत इंपॉर्टेंट है, कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस अच्छी है। यहाँ पर हेली मैथ्यूज अपने ओवर भी पूरे करेंगी, प्लस आपको ओवर पूरे करने चाहिए, प्लस आपको बैटिंग करके देती हैं। रिसेंट फॉर्म काफी अच्छा है, सो इंपॉर्टेंट है।
अब यहाँ पर टेलर जो है टीम की सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, तो चारों ही जो ऑलराउंडर है ना, अब अगर हम यहाँ चारों ही ऑलराउंडर ले लेते हैं सो मोस्टली लोग लेकर आएंगे, सब क्रेडिट का भी इशू आएगा। प्लस यहाँ पर जो दो खिलाड़ी हैं जिनके ऊपर हम बात कर लेते हैं, तहुहू और मैके, ये दोनों खिलाड़ी का सिलेक्शन है ही नहीं। सो आप मल्टीपल ग्रैंड लीग्स अगर क्रिएट कर रहे हो सो आप क्या कर सकते हो कि चार में से तीन तो यहाँ पर ये लेकर चलो, इनमें से मतलब चार में से किसी एक को ड्रॉप करो और यहाँ पर तहुहू और मैके को आप रोटेट कर सकते हो। इस तरीके से आप मल्टीपल टीम्स भी बना सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पर अभी के लिए मैंने क्या किया है, मैंने कर, मैथ्यूज, डिवाइन और टेलर चारों के साथ मैं यहाँ पर जा रहा हूँ। मन तहुहू का भी है, लेकिन यहाँ पर चारों ही ऑलराउंडर किसी को भी ड्रॉप करना स्पेशली स्मॉल लीग में बहुत बड़ा रिस्क हो सकता है। सो अभी के लिए मैंने यहाँ पर चारों को लिया है। यहाँ पर तहुहू और मैके को बिल्कुल आप ट्राई कर सकते हो स्पेशली ग्रैंड लीग में। यहाँ पर चलते हैं बॉलिंग सेक्शन में, जेस्कर सबसे इंपॉर्टेंट पिक रहने वाली है, सो वो मैं लूंगा। जेनसन के साथ भी मैं गया हूं, ठीक है। अब यहाँ पर ये दो पिक आ गई हैं वेस्ट इंडीज की तरफ से, कॉनेल अच्छी हैं, अनीशा मोहम्मद अच्छी हैं, यहाँ पर हैना रोव आपके लिए एक अच्छी डिफेंशियल प्लेयर का काम करके दे जाएंगी। यहाँ पर सलमान का सिलेक्शन बहुत ही कम है, अगर हैना रोव की जगह यहाँ पर मायर खेल जाएं तो आप इनको भी कंसीडर कर सकते हैं। एलिन का सिलेक्शन बहुत कम है, थोड़ी बहुत बैटिंग थोड़ी बहुत बॉलिंग आपको करके दे सकती है। सो अभी के लिए हम यहाँ पर चलते हैं बैटिंग सेक्शन में। बैटिंग सेक्शन में सूजी बेट मेरे पास होने ही होने वाली है। अब यहाँ पर बैटिंग सेक्शन में बहुत ज़्यादा ऑप्शन वैसे भी नहीं बचते हैं तो और तीन बैट्समैन लेकर जाना है। सो यहाँ पर अभी के लिए मैंने सेतर वेट को भी ले लिया है, ठीक है। अब डोटिन को लेते हैं, सो जो है आपके पास क्रेडिट ही नहीं बच रहे हैं। सो आप आ जाते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन में। अब विकेट कीपिंग सेक्शन में हमने नाइट को लिया है, यहाँ पर केटी मार्टिन को नहीं लिया है। सो यहाँ पर दो ऑप्शन बच रहे हैं। सो दो ऑप्शन में यहाँ पर डॉटिन है, यहाँ पर सी नेशन है, यहाँ पर मैडी ग्रीन है, यहाँ पर रसाडा विलियम्स है। सो और एक आपको बॉलर लेकर चलना है। सो बॉलर के लिए हमारे पास कॉनेल की चॉइस बचती है और यहाँ पर रोव की, क्योंकि अनिशा मोहम्मद के लिए क्रेडिट नहीं बच रहा है। सो मैंने यहाँ पर हैना रोव को लिया है और एट क्रेडिट में यहाँ पर सी नेशन एक ऑप्शन है और विलियम्स एक ऑप्शन है। मैं अगर विलियम्स ओपन करती हैं तो विलियम्स के साथ जाऊंगा, अदरवाइज यहाँ पर सी नेशन के साथ जाऊंगा। सो अभी के लिए मैंने यहाँ पर सी नेशन को रखा है, लेकिन अगर यहाँ पर रसादा विलियम्स ओपन कर रही हैं, क्योंकि हेली मैथ्यूज के भी चांस हैं, सो उस केस में यहाँ पर मैं रसादा विलियम्स को लूंगा। अब देखो ये वाली जो टीम बन रही है ना, आप देखोगे मेजोरिटी स्मॉल लीग में लोगों की यही टीम बनने वाली है, क्योंकि यहाँ पर आप क्या रिस्क ले सकते हो या अगर आप डिफरेंशियल जाना चाहते हो तो आपके पास क्या ऑप्शन है। आपके पास फिर ये ऑप्शन है कि आप डॉटिन को अगर लेना चाहते हो तो फिर आप चारों में से किसी एक ऑलराउंडर को ड्रॉप करके चलो, या, या तो फिर आप आ, डिवाइन या टेलर या कर और मैथ्यूज में से किसी एक को ड्रॉप करो। अगर आप स्टेफनी टेलर को ड्रॉप करना चाहते हो तो आप टेलर को ड्रॉप करके यहाँ पर डॉटिन ले सकते हो और उस केस में आप जो है यहाँ पर आप आ, आपने अगर यहाँ पर डॉट इन को ले लिया, फिर हमारे पास एट एंड हाफ क्रेडिट बच रहे हैं, जिसमें आप जो है ऑलरेडी हमारे पास सात प्लेयर यहाँ पर ऑलरेडी हैं, तो एक प्लेयर हमें और वेस्ट इंडीज़ का लेना होगा। सो उस केस में यहाँ पर एट एंड हाफ में यहाँ सी नेशन ले सकते हो या फिर आप कॉनेल ले सकते हो। सो अगर आप कुछ डिफरेंशियल ट्राई करना चाहते हो सो आप ये चीज़ कर सकते हो, लेकिन इसमें ये रिस्क रहेगा कि डॉट इन प्लेयर तो काफ़ी अच्छी है बट वो बैटिंग करेंगी और टेलर जो है वो प्योर ऑलराउंडर है। सो एक ये बहुत बड़ा रिस्क बन जाता है, सो जिसके चलते मैं ये रिस्क अभी नहीं ले रहा हूँ। सो यहाँ पर मुझे डॉट इन को ड्रॉप करना ही पड़ रहा है। और सिमिलरली आप देखोगे इस मैच में मेजोरिटी लोगों की ना टीम यही बनने वाली है, इस चीज़ का ध्यान रखना है। सो कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस बहुत इंपॉर्टेंट बन जाती है। सो कैप्टन वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं। सो यहाँ पर कैप्टन जो है मैं एमिलिया कर के साथ जा रहा हूँ। वाइस कैप्टन के पास हमारे पास तीनों ऑप्शन है, हेली मैथ्यूज, डिवाइन और यहाँ पर टेलर। मैंने यहाँ पर डिवाइन को अपने वाइस कैप्टन बनाया है। यहाँ पर बात कर लेते हैं, सूजी बेट्स हैं, अगर टीम पहले बाद में बॉलिंग करती है सो उनको भी कंसीडर कर सकते हो, और बॉलिंग से जेस्कर भी एक अच्छी ऑप्शन बन जाती है। सो ये मेरी स्मॉल लीग की टीम बन रही है। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिलेगी। बात कर लेते हैं आपको ग्रैंड लीग टीम्स की। सो यहाँ पर आपको मैं उससे पहले Fan2play- ऐप की भी टीम दिखा देता हूँ। यहाँ पर कोई क्रेडिट का इशू नहीं आने वाला है। सो मैंने यहाँ पर क्या किया है, डॉट इन को ले लिया है मैंने, क्रेडिट इशू नहीं है। अब यहाँ पर मैंने क्या किया है, यहाँ पर पांच ऑलराउंडर भी ले सकते हैं। सो मैंने यहाँ फिफ्थ ऑलराउंडर भी लेकर चला हूँ। यहाँ पर मैंने तहुहू को ले लिया है in place of Hannah Rowe. So ये जो है मैंने किया है, कैप्टन वाइस कैप्टन मेरे सेम रहने वाले हैं। सो FORTUNE रेफर कोड है, लिंक इसका डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, सो डाउनलोड जरूर कर लेना। बात करते हैं ग्रैंड लीग टीम्स की। सो यहाँ पर ये मेरी ग्रैंड लीग टीम नंबर वन मैंने बनाई है। इसमें मैंने एमिलिया कर को ही कैप्टन रखा है। और वुमेन मैच में ना देखो आप ग्रैंड लीग आसानी से विन कर सकते हो अगर आप रेगुलर उस पर फोकस करते हो, क्योंकि यहाँ पर ना मेन जो कैप्टन वाइस कैप्टन वाले जो परफॉर्मेंस दे सकते हो गिने चुने प्लेयर ही होते हैं, मोस्टली वही बेस्ट प्लेयर होते हैं, सारे प्लेयर यहाँ पर उतने अच्छे नहीं होते। सो इस चीज़ का ध्यान रखना है। सो आप यहाँ पर कर के साथ ही मैंने कैप्टन गया हूँ सेफ, और वाइस कैप्टन मैंने जेस्कर को रख लिया है। सो कर की जोड़ी मैंने यहाँ पर रखी है और यहाँ पर मैंने वो वाला कॉम्बिनेशन रखा है कि डॉटिन को ले लिया है और यहाँ पर सलमान को ले लिया है मैंने। सो ये मेरी ग्रैंड लीग की टीम नंबर वन बन रही है। ग्रैंड लीग टीम नंबर टू ये रहेगी मेरी, ये बेटर ज़्यादा रहेगी अगर पहले न्यूजीलैंड की बॉलिंग आती है, क्योंकि हमने डिवाइन और सूजी बेट्स को कैप्टन वाइस कैप्टन रखा है और चार से पांच हमारे पास बॉलर भी इनकी आ गई हैं, प्लस हमने विकेट कीपिंग में मार्टिन को रख लिया है कि वो अच्छे खासे आपको कैच पकड़ के दे दे और वहां से भी आपको पॉइंट्स मिल जाए। रशादा विलियम्स, टेलर, यहाँ पर डॉटिन और अनीसा मोहम्मद को हमने रखा है। सो ये टीम बन रही है grand league team number two. So उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है सो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आप किसको कैप्टन वाइस कैप्टन बनाने वाले हो इस मैच में। और आप हमारे साथ जुड़ जाइए Telegram Channel पर, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ के साथ कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे ही वीडियो आया करेगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thank you guys.